दोलकपुर गाउं के किसी भी व्यक्ती में स्कूल का मुँ नहीं देखा। सबको बस खाना, पीना और सोना आता था। उन में से किसी भी व्यक्ती को अंग्रेजी तो छोड़ो, हिंदी भी सही धंग से नहीं आती थी। वो खुद तो कुछ पढ़े नहीं थे और अपने बच्चों को पढ़ाने लिखाने के बारे में भी नहीं सोचते थे। एक दिन गाउं में एक रामचरण नाम का व्यक्ती समान बेचने के लिए आया। अंड्रेट का माल सौमें, हंड्रेट का माल सौमें। अरे भया, इह अंड्रेट कितना होता है? अरे बड़बाग, तुझे इतना भी नहीं पता। 100 का मतलब होता है, हजार रुपए, हा Capitol अरे पागल, तुझे भी नहीं पता, हंड्रेट का मतलब होता है, दस हजार रुपए। इसका मतलब इतना महंगा माल हमें बस सो रुपे में मिल रहा है चलो चलो सामान लेते हैं आज तो हमारा फायदा ही फायदा होगा सारे गाउं के व्यक्ति रामचरन के पास इकठा हो जाते हैं और एक एक कर उस व्यक्ति का सारा सामान बिक जाता है गाउं में ये सिलसिला चलता रहता है एक दिन आकाश नाम का लड़का उसी गाउं से गुजर रहा था और रामचरण की आवाज सुनकर सारा माजरा देखने लगा और दुकानदार के जाते ही पूछा अरे आप लोगों ने इतना सारा सामान क्यों लिया है? अरे बेटा, देखा नहीं तुमने वो आदमी कितना भला मानूस है सारा सामान इतने सस्ते में दे कर गया है तुम्हें पता है, पूरे हंड्रेड का माल सो रुपए में दे कर गया है पता भी है, हंड्रेड कितना होता है पूरा दस हजार अरे काकी, हंड्रेट का मतलब सौ रुपई ही होता है आपके गाउं में सारे अनपढ़ लोगी हैं क्या ये आदमी आप लोगों को बेवकूफ बना रहा है अरे, जाओ जाओ, तुम आज कल के बच्चे क्या जानो, जाओ जाओ बिलकुल ये अनपढ़ लोग हैं इस गाउं में तो, चलो मैं चलता हूँ थोड़े दिन बाद, गाउं में एक आदमी केडी आता है आईए आईए, और बस एक महीने में दिन दहाडे इंगलिश सीखिए हम इंगलिश खोल के पिलाते हैं आईए आईए, और इंगलिश सीख कर जाईए, सिर्फ दो सो रुपे में बिना महनत किये एक महीने में बोलिए, फर्राटेदार इंगलिश महिलाओं के लिए स्पेशल आफर, सिर्फ सो रुपे में सीख सकती हैं, फर्राटेदार इंगलिश बोलना तब ही वहाँ खड़ा रामू बोलता है अरे हरिया ए देख रहा रे यह कितनी बढ़िया इंगलिस सिखाते हैं है हमें तो पढ़ने की भी जरुरत नहीं होगी रे बस इंगलिस को घोलना है और पीना है है हाँ रामू तु बिल्कुल सही कह रहा है फिर हम वो फिल्मों की हीरो की तरह टपर टपर इंगलिस बोलेंगे हाँ चलो चलो इनसे बात करते हैं दोनों केडी की पास जाते है क्या आप हमें सच में इंगलिस घोल के पिला देंगे हाँ हम तुमको इंगलिस घोल के पिला देगा हमको बहुत अच्छा से इंग्लिश बोलना आता है भाईया पहले यह बताओ कि आपको इंग्लिश आती भी है या कि नहीं येस येस इंग्लिश कमस तो मी I speak इंग्लिश, I eat इंग्लिश I can talk इंग्लिश, I can walk इंग्लिश because English is my favorite language अरे अरे का गजब का इंग्लिश आती है आपको तो एकदम बढ़िया इंग्लिश बोलते हैं आप तो हाँ हमने तो नजाने कितने रिक्षे वालों को इंग्लिश सिखाया है नाओ, वो लोग बड़ा इंसान बन गया तो हमें भी सिखा दीजिए ठीक है आप दो सो रुपए जमा करवा दीजिए और कल आजाईएगा आप लोग बहुत जल्दी सीख जाएगा बिकज इंग्लिश इस वेरी फ़नी लैंग्विज भाईया लेकिन एक बात हमारे समझ में नहीं आई कि आपने महिलाओं को सो रुपए की छूट क्यों दी है वो महिलाओं को फराठेदार तो बोलना पहले से ही आता है न इसलिए हम लेडीज लोगों को छूट दिया है बात तो आपने सो टके की करी है औरतों का कोई मुकाबला नहीं है बोलने में हाँ अब तुम लोग जल्दी से अपना फीज जमा कराओ और मस्थ लललन तॉप अंग्रेजी बोलना सीखओ दोनों भागे भागे घर जाते है और सारे गाउवालों को बताते है ये बात सुनकर सारे गाउवाले केडी के ओफिस के सामने इकठा हो जाते है और सभी गाउवाले पैसा जमा करा देते है चलो चलो सब यहाँ आओ और इंग्लिश खोल के पीलो केडी एक इंग्लिश नाम का डबबा निकालता है और सब को पानी में घोल कर पिला देता है अरे वाह इंग्लिश स्पीकर तो मजा ही आ गया है केडी सर हम कितने दिन में अंग्रेजी बोलना सीख जाएंगे बस एक महीना और तुम लोग उन गोरों से भी अच्छी अंग्रेजी बोलना सीख जागे ठीक है सर ठीक है अब तो इंग्लिश बोल के एक गोरी में बिहा कर लाओंगा हाँ हाँ हरिया अब तो बस मौज की जिन्दकी कटेगी अपने बच्चे तो पैदा होते ही अंग्रेजी बोलेंगे हाँ हाँ अब तो बस महीना पूरा होने का इंतेजार है एक महीनी बाद अरे हरिया एक महीना हो गया अभी तक हमें इंग्लिश नहीं आई है और रामू चल चल केडी सर के पास चलते हैं और पता करते हैं और गाउवालों को भी लेकर चलते हैं हरिया और रामू गाउवालों के साथ केडी के ओफिस पहुँचे अरे केडी सर एक महीना हो गया लेकिन हमें अभी तक इंगलिस बोलना नहीं आया हाँ सर हम कब से इंतजार कर रहे हैं लेकिन आ नहीं रहा इंगलिस बोलना अच्छा अच्छा मुझे ऐसा लगता है कि तुम दोनों के माइंड में इंगलिश अभी अच्छी तरह से घुली नहीं है घुलेगी भी कैसे तुम लोगों का माइंड छोटा है ना इसलिए तुम लोग एक बार और इंगलिश पी लो सर इसके बाद फाइदा तो होगा ना हाँ हाँ जरूर होगा सारे गाउंवाले दुबारा पैसे जमा करते हैं और इंगलिश पीकर आ जाते हैं हरिया दूसरा महीना भी पीत गया लेकिन कोई फाइदा नहीं हो रहा है सारे लोग दोबारा केड़ी के आफिस पहुँचते हैं तो देखते हैं कि एक व्यक्ती उस आफिस को ताला लगा रहा है तब ही हरिया बोलता है अरे काका ये केड़ी सर कहां गए और आप यहां ताला क्यों लगा रहे हैं उसने दो महीने के लिए मुझसे दुकान किराय पर ली थी अब वो चला गया लेकिन तुम लोग क्यों पूछ रहे हो हरिया सारी बात बताता है तभी वो व्यक्ती बोलता है अरे मूर्खों पढ़ाई लिखाई ऐसे थोड़ी ना आती है उसके लिए किताबे पढ़नी होती हैं स्कूल जाना होता है अगर तुम लोगों ने पढ़ाई की होती तो कोई तुम्हें बेवकूफ नहीं बना सकता था हाँ हाँ हाँ